कैसे शुरू करें च्छोटे स्थर पर डेरी फार्मिंग का बिजनस इसमें आपको मुखे रूप से डेरी प्रोडक्ट यानि कि वो प्रोडक्ट जो दूद से जुड़े होते हैं, मांकिट में बेचने होते हैं, आप दूद तो आसानी से अलग-लग पशुर जैसे घाए, भैंस से प्राप्त कर सकते हैं, पर इसे जुड़े प्रोडक्ट जैसे दही, खी, आदी के लिए आपको अलग से काम करना पड़ेगा, जिसमें समय लगता है, इसलिए अगर आप चाहें तो सीधा दूध ही बीट सकते हैं। इस विपार को आप छोटे, मध्यम और बड़े पैमाने पर शुरू कर सकते हैं। अगर आपके पास जादा संख्या में भैंस या गाय खरीदी के लिए पैसे नहीं है, तो आप केवल चार भैंसों को रख कर भी ये विपार खोल सकते हैं। आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कैसे आप छोटे स्थर पर शुरू कर सकते हैं अपना खुद का डेरी बिजनस। छोटे स्थर के डेरी फार्म चोटे स्थर पर इस विपार को शुरू करने के लिए आपको पांच भैंस या गायों की सरूरत पड़ेगी। वही इन भैंस को लेते समय ये सुनिश्चित कर लें कि ये अच्छी नस्ल की हों और एक दिन में कम से कम 10 लीटर दूर तो आवश्य दे। भार सरकार द्वारा डेरी फार्म के कारोबार को बनावा देने के लिए कई तरह की मदद की जा रही है। की डेरी फार्मिंग शुरू करने की लागत। चोटी स्थ की डेरी फार्मिंग आप दो पश्यों से भी शुरू कर सकते हैं। इसके लिए सरकार आपकी भरपूर मदद करने के लिए तयार है क्योंकि पशु पालन विभाग इस ओर जादा ध्यान दे रहा है। दू देने वाले पश्यों से टेरी यूनिट शुरू करना चाहते हैं। देन शेट डाल कर भी पश्यों के रहने की विवस्ता की जा सकती है। जब कुछ फायदा होने लगे तो धीरी धीरे आप पश्यों की संग्या पढ़ा सकते हैं। देरी वेपसाई से कुल मुनाफ़ा। देरी पाम में अगर आपके पास 10 पशु हैं और पशु हर दिन अगर 10 लीटर दूद देता है तो आपके पास 100 लीटर दूद हर दिन का हो रहा है। दूद की औस्त कीमत 40 रुपे प्रती लीटर होती है जो गर्मियों में बढ़ जाती है तो 40 रुपे प्रती लीटर के हिसाब से आप हर दिन 4,000 कमा सकते हैं जो कि एक अच्छा मुनाफ़ है तब भी आप हर दिन 1,000 कमा लेंगे जो कि एक महीने का 30,000 हो रहा है इतने पैसे शुरुआत में बहुत होते हैं और जैसे जैसे आप बिजनस के बारे में जादा समझते चाएंगे आप जादा पैसा कमा सकते हैं आप दूप का उत्पादर बढ़ा सकते हैं और इससे जादा जाएगा उतना ही अच्छा दूद वो हमको दे पाएंगे पशों को भूसा तो देना ही है और साथ ही साथ हारी घास पी देनी होगी पानी अधिक मात्रा में देना जरूरी है क्योंकि अगर पशु पानी नहीं पिएगा तो वो अधिक मात्रा में दूद नहीं दे पाएगा देरी फार्म के लिए गाय और भेंस फरीतिसमें कुछ खास बातों का ध्यान रखें देरी फार्म के लिए आप उन्हें नसल की गाय का चुनाफ करें जो दूद जादा देती हैं और जैसे की साही बार ये 15-18 लीटर दूद देती हैं भार पार कर गाय एक दिन में 16-18 लीटर दूद देती हैं आपको सही नसल का चुनाफ करना बहुत ही जरूरी होता है तब ही आप अपनी बिजनस में सफ़ता पा सकते हैं आपके बिजनस का सच्चा साथी